संथाली जन्जाती की एक दंद कथा पर आधारित स्रिजन की कहानी कराम बिंती मेरा नाम रसिक बासकी मैं संथाली भासा में स्रिष्टी का इतिहास बता रहा हूँ मैं स्रिजन का कुछ इतिहास बताने जा रहा हूँ जो संथाली में कराम बिंती के नाम से जाना जाता है प्रण दर्ण दर्ण एछ फइन तरहर रा इटन न東 रहर फ़ फ़ोचे और कर्ण है आप ले आप में हैं तरहर फ़ोगीर थो फैंँ तर्ऱ प्रणź ज्यिकिते थैंग है तारे ना तारे ताना ना ना तारे ताना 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 ना तार आदो हंते कोई हो मिट्रे आरां आजो मिनना आरे तानाना, ता रे नाता, रे तानाहा नाना, ओ, तारे ताना ना तारे ना तारे ताना ना ना ओ युमिन मारंग हांकर रे युमिन मारंग यूत यांदो का जाए बारे मिना पेकान मांसे वाला रो होड साड़ी पे इन्दो बचारे निमो तो गी आदो उन्ते खोई हो आडांग अंजो मिना आर बनार से खोई आदो किन मेन की दा अच्छा बनाहोर लंग हो लिखाए पासे आरहो जहाए हिना कुआ आदो बनाहोर मिलोगते आरहो उनका कथाए किन रोडेट करना आदो नुआदो धरती सिर्जन्रिया का थाए लिया पेकना जालापुरे चिलिकाते सिर्जेवना पतालपुरे चिलिकाते सिर्जेवना सरांपुरे चिलिकाते सिर्जेवना धरती पुरे चिलिकाते सिर्जेवना मानवा चिलिकाबुन सिर्जेवना आर बीर बुरु दारे नणी चिलिका सिर्जेवना जुम्गामा कर लिए करें कर दोम आठो दोगी अर घृकि में खोई पभाःबने तो अशंचोर्ण नां न हिजो। आर इन तयाम दुसार ये होसोरन खाय उनी दो निन्द चांदू आदो सीन चांदू दो सीन ये मारसाला आर निन्द चांदू दो निन्द ये मारसाला आदो उनका ते उनी ठकूर जिठे दो मी मली दा आर मी गुली हसा ताहे गानते अधो उना गी ओंके खाय, उना हसा तो गलावना, उना दो पताल पूरी ते चलावना, और उना मीमली दा उना दो जाला पूरी बिनावना अधो उना जाला पूरी रे उनी ठकरन को गोदो दिनम गी उमु ए फेड़ो कान थाया कोले ले उकते अधो उना उकाटा गड़ी ते फेड़ो कान थाया उना दो तोड़े सुत्वम रिया गड़ी ताहे कना अधो उन्डे की डबरकान तहे खाय उना कोडाम रिया मेले ते उना डिमोज मनवारू पे बिनाव के किना अधो मन्मारूप बिनाव कते ठकोर जी मिता दिया मन्मादो जीवी इमा वकिन में अधो उन्रे सीन्चादम उन्रे सरांग पुरी खोई फेट कते उन्रे है कते उन्ना दाज्योई फेटलना जालापूर रे उन्रे लेवेट बढ़िके किना अधो तायम ते दुसारे ले जेले किन खाटर करनो को मन्मारूप दे लेवेट बढ़िके दाज्योई उन्रे नुंका को सिरी दाज्योई जाला आमा ताला रे है को लेलक चीतान रे टकूर जी माने वाहाई पिना ले लेकिन सिंचा दाज्योई सली है ले बेडे बढ़िके लेकिन सुना लेका रूप तकिन हाई हाई दायागी अदो अदो अदी भाबनाए ना भाबना कते आर हो इटाक गरोते उन्डे उनकीने जोतरूवल केकिन आठ्रकूर जी मिता दिया नुकिन्दो जीवी इमा किन में अदो जीवी ओंगा किन खाए उनकीन दो मनुआरूप खोईदों चेल्णे रूप किन होईना अदो उनकीन दो कुझी तूंके किना हास अर हसिल अदो जालापुरी ताहे करना गुटा कि दा अर दा उकार किन अभवा अदो उनकीन किन उनकीन राई दा रोड दा किन तारे ना तारे रे तारे ना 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 हो काहे ठकुर्जी जोनों में दिले काहे ठकुर्जी रुप दिले ना लिरे या दुड़ो उठाई दो बनू तली ना उनरे अदो ताकुर्जी जालापुरी ते भूमपेड महादेवे कूल की दिया आर उन्ही दा तलारे उटुप तुर एना आर उनरे उनकीन हा ससील चेनकेन आप एना और उनरे की जोम किनन्यों येकीन इनकते आदो उनकीन किनता है ना अधो उना दाः तलारे सियालम जनामीना सियालम चितानरे करामदारेईना करामबुटरे सीरम जनामीना सीरम दंधिरे उनकीन चेणे कीन तुक कीदा तुक खोई हासा सेल चेण किन बिली किदा और चेण बिली खोई मानवा किन सिर्जावना उनकिन दुको जुत्तूंके किन पिल्चु हडामार पिल्चु उड़े अदनुंकाको मेना जुला जुला तालारे मरा जुला तालार काराम भूटरे चेणे होपोन जुला जुला तालारे मरा जुला तालारे दाल चेतान रे काराम भूटरे चेणे होपोन जुला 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 जुल हाई हाई जाला पूरी रहे हाई हाई दाल जाना में हाई हाई जाला पूरी रहे हाई हाई दाल जाना में हाई हाई दाल चितान रहे हाई हाई कारम जाना में हाई हाई काराम उट रे हाई हाई सीरम जाना में हाई हाई सीरम दांधी रे हाँ से हाँ सिल चेले दो किंतु कवा का दा हाई हाई दोसेल याई बेहने हाई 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 दोसेल याई बेहना हाई दोसेल याई बेहने हाई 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 बापो तकरती में Iain, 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 Jala puri re, Iain, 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 I कि देख संतार ना hada unkin kina two अधाने कीन जनम और a manoa जनम कथे उनकी न थो ठाकुर जी इल्लया की ना the शा बूलया काते बइनी गई बैनी गई बार्याइकुल के कि ना अर उनकी नकी न थोँ आ यूतेकी उनकी इद रगंद लुटव ए अधरने, धानि घर नई बताई के लिए ऌस्न और उन्म ओर सईल्च साधन एवनितल भोक्त दोश बताई को星 dares और भोर सिरू जाना में न सभेक लिए jeśli अधरने는 ना ना उन्म आध्रन शेख ड़े पूरी ची काबुन बनावा अदो उना ते धरती पूरी बनाव लगी तुबे को हुदिस की दा अदो मरांग भोलो जाहर रा गुसाई रा मोने को तुरोई को उनको साउ साउ ते उनको दो कुकुड आर ढोई से रे गालमाराव को दोह की दा आर दोह कते उन्डे नुको मोने होर को खजके को धीरी काटकों रहिमत लेंडां कच्छिम कुणरी अंडे ऊंडे उनी द चीखा अहां धरत आए ःचि रकल बुए ये अंडे उनीको कुल की दिया न्यो खजके पनीको में आर अटाल पूर ये हम इनिल्म पार्ड़ा आह अ way नहीं रकल दना। में जमन धर्ती बिनावलें खाय मानुवान उन्ड हो दाड़े एको आर तिहें उना जरूरोड़ कना उन्रे उनी को मिता दिया ठकुरी इचलावना अच्छू कते ज्याम कते इचलावन खाय पताल पूरीते उन्डे हासा गेर किदा मुच्छा परे आरे रकावना में खंदा कर दो दो आरे रहन वाह पूर तिहां खाय मानुवाना भूरीते नो आरे भूर जिया से लोग दो आरे रहन भापो था कुरटिना भूरावना टो आरे रहन भापो ओकु को तिहें नीड से दोसे लह याई बेहनवा पूठा कुरती निहीन हुईते ते दो बांगी राकावले इन दोन में निली दाइन गी राकावा इन दोन में निली दाइन गी राकावा आई इन हुईते ते दो बांगी राकावले आदो बायराकाब दाड़े दाइन दिरी कट्कम कुकूल को देया उनि हुए चलाओ ना आया डाटो ते डाटो की दा मेंखान हरु रिगे साना उनादो गलाव जूरे ना इन तयम कुकून को दिया सोलेच उन्नी हो उनकागी भायर कापदा दा दा इन तयम दो रहिमत लेंदम कुमित द दिया दू रकाब में तो उन दो पतालपुरी ते चला ऊना उन्ने मुचाय दोहो कीदा अरचानबोल दनुआ दा चितान दे अधो ठीक उन्ने खो ए जोमी दा अर्जों के लाता चितान ते इड़ा, सरी आगे उना हसार रूप चितान को नियल के दा अदो अन्डे को अधिस के दा चिकाते नंडे बंदो है अदो कछिम कुंरी मरांग बुर को कोल के अगुई लगी अदो उने की नुआए मिताए कना ताहरितान नात्रनाथ ताहरिता हो ताहरितान नात्रनाना नाना हो दिलांचारो हो सरो निले गव पुरूदो देलांग चारो हो सारो नेलगो दुरंगो नुन्रूं तालांगो सारो सुनुम सिंदुर दो बाहर तालांगो सारो नायनौम का जार दो अधर मिताय के ना मा साजा में सपड़ा में सुनुम सिंदुर दो दो अधर कुकुड अधर दो जोग को लगाऊ का दा उन्धो नेलगो को धरती को सिर्जेव का अधर में दोनी कचिम कुँआरी ताहरी तानानात्रनाताहरी ताहो ताहरी तानात्रनाना नामाओ बालांग चला हो सारो नेलगो पुरूदो बालंग चला हो सारो नेलगो दुरंदो नेला कानली कागी चो नेलगो पुरू दो बादाया कानली कागी चो नेलगो दुरंदो अदो इमिताय के इंदों बादाय के और बालंग चला दों बांग दिला चला के हुई हुई हादो उनका ते दिख दिख दिया वुलवृु फिल अर किन हम उप्सकृ। जोत्यों जंग रूब दिया, और सिक्ड़ से भाल, शिक्ड़ की काले मैं पॉर्ण पुरी तो दांगम मैंने दाव मौन को तरोई को जाहे रहरा मारां गूरों स्थीकिना तेरा इमत लेन्डॉं मौन को तरोई को जाहे रहरा आद करें, जालालाइ चेलता पूरे चेलता भीतुरती जालता भीतौती की हर्ले चेलता भीतुर्ट मित्रों, ये उस समय की बात है, जब दुनिया में अंधेरा ही अंधेरा था, न धर्ती थी, न ही मानव, केवल अंधकार ही अंधकार था, कुछ भी दिखाई नहीं पड़ता था, ये उस समय की कहानी है, काराम बिंती, जो हमारे स्रिजन के बारे में बता रही है, सहसा अंधकार से आवाज आने लगी, कौन है, कोई है तो बोलो, आवाज दो, आवाज दो, मैं तो अकेला हूँ, कोई है, कोई है तो बोलो, आवाज दो, मैं तो अकेली हूँ, इसके बाद दोनों मिलकर, उसी तरह की ही आवाज करने लगे, कोई है, कोई है तो बोलो, आवाज दो, कोई है, त्री स्री ओर से आवाज आने लगी, हाँ है, हाँ है, अरे, हम लोग तो स्रीजन हो गए हैं, आपके आशिरवाद से, जिन जिन का स्रीजन हुआ, उनके नाम थे, सारू, बारू, जीवा और जोंतर, सभी लोग अंधकार में ही थे, कुछ लोग और स्रीजन हुए, अब तक जो लोग स्रीजन हो गए, वे थे, ठाकुर जीव, ठाकुराइन गोगो, सारू, बारू, जीवा और जोंतर, अंधकार में ही सब लोग रह रहे थे, आवास तो सभी लोगों को आ रही थी, लेकिन दिखाई किसी को कुछ भी नहीं दे रहा था, सभी लोग प्रकाश का इंतिजार कर रहे थे, प्रकाश होगा की नहीं, अंधकार कैसे दूर होगा, तब ठाकुराइन गोगो से सिंग चांदो का स्रीजन हुआ, सिंग चांदो के आने के बाद प्रकाश ही प्रकाश फ़ल गया, और अंधकार कहीं लुप्त हो गया अब सिर्फ प्रकाश ही प्रकाश था इसके बाद सभी लोग अंधकार का इंतिजार करने लगे अंधकार अब होगा, कब होगा ठाकुराइन गोगो से इंदा चांदों का स्रिजन हुआ तब अंधकार फिर से हो गया अब अंधकार होने के बाद प्रकाश होने लगा तथा प्रकाश होने के बाद अंधकार होने लगा और ये सिलसिला लगातार चलने लगा और तो और सभी लोगों का आपस में परिचय भी हो गया ठाकुर जीव, ठाकुराइन गोगो, सारू, बारू, जीवा और जॉन्तर तथा शिंग चांदो एवं इंदा चांदो सिंग चांदों से प्रकाश का स्रिजन हुआ एवं इंदा चांदों से अंधकार का स्रिजन हुआ इसी लिए सिंग माने दिन और इंदा माने राथ प्रकाश आने से सब ने देखा कि ठाकुर जीव के हाथ में एक मिट्टी का प्याला यानि माली भी है तबी ठाकुर जीव ने मिट्टी पर फूँग दिया माने ओंकी किया मिट्टी पानी में गल गई तथा उस पानी से समस्त्रिष्टी जल मगन हो गई उसका नाम जाला पूरी पड़ा अब जाला पूरी बन गई थी जाला पूरी में ठाकुराइन गोगो दिन में स्नान करने आती थी जिस जगे वो स्नान करती थी उस जगे का नाम कोले लावका पड़ा कोले लावका का मतलब है नाव के आकार का एक दिन नहाते हुए ठकराइन गोगो के शरीर से काफी मैल निकला उस मैल से मानव आकरिती बना कर कोले लावका में रख दिया उसके बाद ठकराइन गोगो जहां से आई थी वहीं चली गई इसके बाद जालापुरी में सिंग सादोम एक प्रकार का घुड़ा पानी पीने के लिए कोले लावका में आया उसने वहाँ पानी पिया और उसके बाद मानव स्वरूप आकरिती को पैर से कुचल दिया दूसरे दिन जब ठकराइन गोगो स्नान करने आई तो देखा कि सिंग सादोम ने मानव रूप कुचल दिया है वो बहुत दुखी हुई बची खुची मिट्टी से उन्होंने मानव स्वरूप को बनाने का फिर से प्रत्न किया लेकिन स्वरूप उतना अच्छा नहीं बन सका ठकराइन गोगो ठकर जीव से बोली इसको जीवन दान दे दो यानि जिन्दा कर दो ठाकुर जीव के आश्रिवाद से उसको जीवनदान तो मिल गया लेकिन चिडिया के जोड़े की रूप में क्योंकि ठाकुराइन ने जल्दबाजी की थी चिडिया के जोड़े का नाम का स्रिजन हुआ हंस हांसल इसके बाद हंस हांसल दोनों ठाकुर जीव से प्रात्ना करने लगे, ठाकुर जीव जन तो दिया लेकिन रहने के लिए घर और खाने के लिए कुछ नहीं दिया, क्यों आपने हमें पैदा किया, क्यों आपने हमारा स्रिजन किया, तब इसके बाद ठाकुर जीव ने पाताल प एक पेड भूम पेड महादेव के नाम का स्रिजन किया जो पानी की ऊपर खड़ा हो गया उसी की ऊपर हंस हासल रहने लगे पानी पीते समय सिंग सादों के मुझ से जाग निकला और पानी में ठक्राइन गोगो के कुछ बाल गिरे हुए थे जाग और बालों के मिश्रण से सारंग पूरी का स्रिजन हुए अब ठक्राइन गोगो सारंग पूरी चले गए जाला पूरी में ठक्राइन गोगो का बाल एवन जाग का कुछ अंश रह गया था उससे काई यानि डोल या सेया लोम का स्रिजन हुआ काई में से एक पौधे का स्रिजन हुआ जिसका नाम पड़ा कारामदारे कारामदारे की नीचे घास यानी सिरोम पैदा हुई हंस हासल ने सिरोम में घोसला बनाया इसके बाद अंडे दिये अंडे से दो जीव पैदा हुए लेकिन उनका स्वरूप कोले लावका में बनाय हुए मानव स्वरूप जैसा था मानव स्वरूप जैसा जिनको सिंग सादोम ने बरबाद कर दिया था हंस हासल ने देखा कि उनके अंडे से जो स्रिजन हुआ है वो हमारे स्वरूप से तो नहीं मिलता वो चिंतित हो गए और उड़कर कहीं चले गए इसके बाद ठाकुर्जीव ने मारांग बुरु देव मून को स्रिजन कर जालापुरी का समाचार जानने के लिए वहाँ भेज दिया मारांग बुरु जालापुरी पहुँचे वहाँ की स्थितियों का अवलोकन किया उन्हाने देखा जालापुरी में डोल यानि काई का जन्र हुआ है उसकी उपर कारामदारे का स्रिजन हुआ है कारामदारे की नीचे सिरों यानि घास का स्रिजन हुआ है वहाँ हंस हासिल ने घोसला बनाया उसमें अंडे दिये जिससे दो जीव पैदा हुए क्योंकि उन जीवों का स्वरूप हंस हांसिल जैसा नहीं था, वे उड़कर कहीं चले गए अभी तक उनका पता नहीं चल पाया है इसके बाद ठाकुर जीव ने आईनी गाय बाईनी गाय एक प्रकार की दुधारू गाय का स्रजन किया आईनी गाय बाईनी गाय सबको दूध पिलाने लगी तब मानव रूप बड़ा होने लगा उनकी देखवाल के लिए मारांग बुरू मने देव मुन को यह जम्मेदारी दी गई बड़ा होने के बाद उनको देखने के लिए सारांग पूरी से ठाकुर जीव, ठकुराइन गोगो, जाहेर एरा, गोसाई एरा, मोडे को, तुरै को, एवन मारांग बुरू पहुँच गए दोनों मानव स्वरूपों को देख कर सबको लगा कि जीवों के रूप ठाकुर जीव और ठकुराइन गोगो जैसे ही थे, सभी लोगों ने उनके जन्म की खुशी मनाई उसके बाद दोनों मानव स्वरूपों का नाम करण किया गया, पिल्चू हाडम और पिल्चू बुड़ही लोग दोनों को सारंग पुरी ले गए तथा आदान, बागवान नामक जगे में ठहरा दिया वे दोनों सारंग पुरूई में पलने और बढ़ने लगे उनके रहने के लिए धर्ती की अवशक्ता हुई क्योंकि मानव जन में जिन पूज जनों ने योगदान दिया था यानि कि भूम पेड महादेव, कारामदारे, सियालोम, सिरोम, एवं आइनी गाए, बाइनी गाए को ठाकुर जीव से ये वर्दान प्राप्त हुआ था कि मानव धर्ती पस थापित होकर उनकी पूजा एवं सम्मान करेंगे धर्ती पूरी के स्रिजन के लिए मारांग बुरू को जालापूरी भेजा गया मारांग बुरू ने जालापूरी में रहने वाले पांच सदस्यों के दल से संपर्क किया उनके नाम थे राधो बोवाड, धिरी कांटकोम, रायमात लेंडोम, सीले इचाक, कच्छिम कुवारी ये लोग क्योंकि जालापूरी की निवासी थे, इनको मिट्टी की गहराई का पूरी तरह से अंदास था फिर मारांग बुरू ने जालापूरी में जले जीवों का एक सम्मेलन बुलाया उसमें उपर्यूग तंकित नाम प्रमुक थे और साथ ही ये नाम भी थे जाहेर एरा, गुसाई एरा, मोडे को, तुरुई को इन सभी को आमंतरित किया गया सबसे पहले राधो बोवार को मौका दिया गया क्योंकि वो ताकतवर था और जालापूरी को अच्छी तरह से जानता था मिट्टी की खोज में वो जालापूरी से पातालपूर पहुँचा पातालपूरी में उसे कोई मिट्टी नहीं मिली फिर पाताल पुरी से ताल पुरी पहुँचा, वहां भी कोई मिट्टी नहीं मिली, फिर ताल पुरी से साथ जोजन पुरी पहुँचा, वहां मिट्टी मौजूद थी राधो बोवार ने खुब मिट्टी खाई, कुछ मुँ में भरी, कुछ पीट पर डाली और चल पड़ा लेकिन रास्ते में पानी इतना था कि आते आते सब मिट्टी गल कर नीचे चली गए फिर बारी बारी सब को पाताल पूरी जाने का मौका दिया गया अंत में कच्छिम कुवारी एवं रायमात लेंडोम के प्रयास से मिट्टी साथ जोजन पूरी से लाई गई एवं धर्ती पूरी का स्रिजन किया गया ठाक और जीव ने सब को धन्यवाद दिया धर्ती पूरी बन चुकी है, सब का प्रयास सफल रहा, सभी खुशी मनाए इसके बाद उन्होंने गीत गया है, उनके मूल शब्द इस तरह हैं दाक दो दाग गे काटिच यालाग दाक, दाग ते बेनाव लेना जाला पूरी फोतो दो फोतो गे काटिच चुलूम फोतो, फोतो ते बेनाव लेना सारांग पूरी धर्ती के जनम के बाद प्रारम से मिट्टी उबढ खाबड थी मारांग बुरु ने धर्ती पुरी के बनने की खबर ठाकुर जीव को दे दी उन्होंने एक डामकोम डांगरा यानि एक तरह का बैल का स्रिजन किया और उसको धर्ती पर भेजा मारांग बुरु ने डामकोम डांगरा के सयोग से धर्ती पुरी को समतल बनाया धर्ती पुरी अब धर्ती बन गई पौधों का स्रिजन हुआ मानव के रहने लाइक जगह के चैन हेतु मारांग बुरू ने तीर चलाया जिस पेड में पहला तीर लगा वो सारजोम यानी साल कहलाया जिस पेड में दूसरा तीर लगा वो मातकोम यानी महुआ कहलाया फिर मानव पिल्चू हाडाम एवं पिल्चू बुड़ही को सारंग पुरी से धर्ती पुरी लाया गया सब लोगों ने बहुत खुशिया मनाई उसके बाद गीत में ही कुछ प्रश्न उत्तर है और मूल में इस तरह है उमीन मारांग धर्ती चार कोना पीर थीनी ओकाय स्रिजन लेदा लोवा धर्ती ये प्रश्न है जिसका मतलब है इतनी बड़ी धर्ती का स्रिजन किस ने किया इसका उत्तर है मूल में मोडेको तुरैको जाहर एरा मारांग बुरी सिकनात रायमात लेंडोम हिंदी बेस का उर्पांतर है रायमत लेंडोम ने मोडेको तुरैको एवं जाहर एरा की उपस्थिती में मारांग बुरु की साहता से धर्ती का निर्मान किया तो ये स्रिजन की कहानी यूँ समाप्त होती है कराम बिंते अभी आप सुन रहे थे संथाली जन्जाती में प्रचलित ये दंत कथा जिसका अर्थ है स्रिजन की कहानी संथाली से मूल हिंदी अनुवाद और गायन स्वर रसिक बास की वाचन स्वर प्रफेसर अन्विता अभी धुनेंकन शानु मुक्सीम निर्मान सहयोग मयंक थपलियाल निर्मान इवंदोनी संपादन वंदिना अरिमर्दन तथा प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नैदिल्ली